तो फ्रेंड्स, आप सभी का pihus kitchen में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत। तो फ्रेंड्स, आम का सीज़न चल रहा है और ऐसे में बहुत ही बढ़िया फ्रेश कच्चे आम मिलते हैं मार्केट में। तो क्यों ना आज हम बनाएँगे बढ़िया कच्चे आम का शरबत, जिसे पीते ही हमें गर्मी से राहत मिलेगी और इस शरबत को हम महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए ये सिंपल सी रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कच्चा आम लिया है जो कि बड़े साइज़ का है। इसको मैंने एक बर्तन में डाल दिया है और इसमें डाला है ढेर सारा पानी। इसे हमें अच्छी तरह से पकाना है और इसका पल्प निकालना है। तो ये प्रोसेस आप सुबह भी कर सकते हो, जब हम दाल चावल का कुकर लगाते हैं उस टाइम इस आम को आप पका सकते हो। तो यहाँ पर आम को मैंने अच्छे से पका लिया। अब इसको काट कर हम इसका पल्प निकालेंगे। तो फ्रेंड्स, कच्चे आम का शरबत बनाने के लिए आम को हमें पकाना ज़रूरी है, उसी के बाद हम इसका शरबत बनाएँगे। कच्चे आम को अगर आप डायरेक्ट कच्चा इस्तेमाल करके उसका शरबत बनाओगे ना, तो ना तो वो आपको टेस्टी लगेगा, ना उसका फ्लेवर आएगा और ना ही हम उसे स्टोर कर सकते हैं। और ये जो आज हम आम का शरबत बनाएँगे, ये शरबत आप महीनों तक स्टोर कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने कच्चे आम का पल्प निकाल कर एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र किया। इसमें डालेंगे कुछ पुदीना के पत्ते, जिसके हमें सिर्फ पत्ते इस्तेमाल करना है, इसके डंडल इस्तेमाल नहीं करना है। आम के शरबत में पुदीना पत्ता बहुत ज़रूरी होता है, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है और ये हेल्दी भी होता है। इसमें मैंने मिलाया है ग्रीन कलर का लिक्विड फूड कलर, जो कि हमारे शरबत को अच्छा कलर देगा। इसमें मैंने डाली है आधा कप चीनी। यहाँ पर आप खड़ी शक्कर या गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हो, आपके पास दो ऑप्शन है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएँगे और इसे हमें ग्राइंड करना है, स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो यहाँ पर मैंने इसको ग्राइंड करके स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी यानी कि थिकनेस देख सकते हो, बिल्कुल इस तरह से है। तो इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट मिलाएँगे। जैसे कि सबसे पहले हमें इसको एक मिक्सी के जार में पीस कर आप इसे और भी पतला बना सकते हो पानी डालकर। अब इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक और चाट मसाला और चुटकी भर नमक हमें इसमें ज़रूर मिलाना है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो, महीनों तक ख़राब नहीं होगा। इसे आप हम सर्व कैसे करेंगे, यानी कि इसका शरबत कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने बढ़िया सा हमारा ग्लास ले लिया, इसमें डाले हैं आइस क्यूब और चार से पाँच टेबलस्पून मैंने ये आम का पल्प डाल दिया और चिल्ड वाटर हमने इसमें ऐड किया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लीजिए हमारा आम का शरबत तैयार है। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। सर्व करने के लिए पुदीना के पत्ते हम इसके ऊपर गार्निश करेंगे और सर्व करेंगे। तो है ना बहुत सिंपल सी रेसिपी, हेल्दी भी टेस्टी भी। गर्मी से राहत ज़रूर मिलेगी। आप इसे बनाइएगा, खुद भी पीजिएगा और घर वालों को भी पिलाइएगा। बाहर का सोडा पीने से तो ज़्यादा अच्छा फ़ायदेमंद ये आम का शरबत होता है। ज़रूर बनाइए। कैसी लगी रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताना। और हाँ फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे pihus kitchen चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.